नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ, आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं हूँ आपकी हिंदी की अध्यापिका, और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का ICT Virtual Classroom में. और आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं, पढ़ने के लिए Class 10 की हिंदी. Class 10 की हिंदी में आज हम पढ़ेंगे आपकी 36 पाठे पुस्तिका भागदो का Chapter 10, जिसका नाम है नेता जी का चस्मा. और यह Chapter लिखा गया है स्वयम प्रकास जी द्वारा. बलकि देश कहलाता है उसमें रहने वाले लोगों से, सभी नागरिकों से, पेर पौदों से, नदियों से और वहां की जो संस्कृती है उससे. और इन सभी से प्रेम करने वाले लोग ही कहलाते हैं देश भक्त. और यह जो पार्ट है, इसमें नेता जी का जो चश्मा पार्ट यह जो है नामक, इसमें जो Captain की भूमी का जो निभा रहे हैं, Captain नाम की जो व्यक्ती हैं, यह इसी तरह के करोडों नागरिकों के योगदान को यहां पर हमें रेखांकित करते हुए प्रदर्शित कर रहे हैं, बता रहे हैं कि किस तरह से हमारे देश के करोडों लोग अपने देश के प्रती देश भक्ती, जो हमारे देश की समरिधी चाहते हैं, हमारे देश से प्रेम करते हैं, इस तरह से वो हमारे देश के प्रती, अपनी देश के प्रती, अपनी जो देश भक्ती है, उसको प्रदर एक चाश्मे बनने वाला जो एक व्यक्ति हैं, वो किस तरह से अपनी तरफ से अपने देश के प्रती अपने प्रेम को व्यक्त करता है, बहुत सारी बातें इस पार्थ में हमें पढ़ने को और समझने को मिलने वाली हैं। तो चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंट्रेस्टिंग है और उससे ज़्यादा महतोपूर्ण भी है, तो हम शुरू करेंगे आज का सेशन चलेंगे स्मार्ट बोट की तरह सभी बच्चे ध्यान से पढ़ेंगे. हर बार की तरह चैप्टर शुरू करने से पहले हम पाट के लेखक के बारे में थोड़ा सा उनका जीवन परिचय हम पढ़ेंगे. तो जैसे कि मैंने आपको बताया इस पार्ट के लेखक है स्वयम प्रकास जी, तो स्वयम प्रकास जी का जन सन 1947 में इंदौर मध्यप्रदेश में हुआ था मक्यानिकल इंजिनियरिंग की पढ़ाई करके एक औध्योगिक प्रतिस्ठान में नौकरी करने वाले स्वयम प्रक प्रकास का बच्पन और नौकरी का बड़ा हिस्सा राजिस्ठान में बीता, फिलहाल स्वैचिक सेवा नौर्टी के बाद विभुपाल में रहते हैं और वसुधा पत्रका के संपादन से जुड़े हुए हैं, आठवे दशक में उभरे हुए स्वयम प्रकास आज समकालीन क कहानी के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर हैं, उनकी 13 कहानी संप्रकाशित हो चुके हैं, जिन में सूरज कब निकलेगा, आएंगे अच्छे दिन भी आदमी जात का आदमी और संधान उलेखनी हैं, उनके बीच में विनय और इंधन उपन्यास चर्चित रहे हैं, और इन्हें पहल सम्मान, बनमाली पुरुषकार, राजस्तान साहित्य अकैडमी पुरुषकार और भी पुरुषकारों से पुरुषकृत किया गया है, तो इस तरह से हमने स्वयम प्रकास जी के जीवन से जुड़ी हुई, कुछ महतुपूर्ण बातें जो की आपके पाठे पुस्तिक से पढ़ सकते हैं, और जैसे कि मैंने आपको बताया है, जो ये हमारा चाप्टर है, ये देश के प्रती, यहाँ पर हमें बताया गया है कि केवल हम चारों तरफ से सीमाओं से घिरा हुआ भूभाग अगर है, तो केवल हम उसे देश नहीं कहेंगे, एक देश बनता है की संस्कृती, वहाँ के सभ्यता से, वहाँ की नदियों से, वहाँ के पेड़ पौधों से, वहाँ के एक अलग जो बातावरन उसको बनाता है, उस संस्कृती से, तो इसी चीज़ को आगे बढ़ाये रखना, इसी सभ्यता का विकास करना, इसी संस्कृती का विकास करना, इ इन्हीं चीजों से प्रेम करना, इन्हीं चीजों से लगाव रखना ही देश प्रेम है। नेता जी की उस बिना चश्मे वाली मूर्ती पर चश्मा लगाता है। जो हालदार सहाब थे, वो हर 15 दिन में अपनी कमपनी के काम से उस कस्बे से यानि कि उस काउं के उस सहर के उस इलाके से गुजरना पड़ता था। वो कस्बा बहुत बड़ा नहीं था जिसे पक्का मकान कहा जा सके। और वो कस्बा जो था जहां से वो गुजरते थे, वहाँ पर ऐसा कोई बहुत बड़ा भी नहीं था वो कि जिसे पक्का मकान कहा जा सके। वैसे कुछ ही मकान और बाजार कहे जा सके वैसा एक बाजार था। जिसमें कुछ मकान थे और कुछ दुकाने थी जिन्हें बाजार कहा जा सकता था. तो वैसा एक बाजार वहाँ पर था कस्बी में एक लड़कों का स्कूल एक लड़कियों का स्कूल एक सिमेंट का छोटा सा कार खाना और वो जो कस्बा था उसमें खास चीजें जो थी में चीजें जो थी वो केवल कुछ ही थी जैसे कि एक boys school था, एक girls school था, एक cement का छोटा सा कारखाना था और एक दो open air cinema घर और एक थो नगरपालिका भी थी, तो यही चीजें उस कस्बे की खास्यत थी, यही चीजें उस इलाके में में थी, नगरपालिका थी, कुछ न कुछ करती भी रहती थी, कभी कोई सडक पक्की कर ओदी तो कभी कुछ पेशाप घर बनवा दिये, कभी कभूतरों की छतरी बनवा दी तो कभी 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 संमेलन करवा दिया एक छोटी सी नगरपालिका थी और वो अपने ही हिसाब से जितनी वो छोटी थी, उसी हिसाब से वो अपनी काम अक्सर करा दिया कर थी ही उस area में, उस कस्बे में इसी नगर पालिका के किसी उत्साही बोड या प्रशाशनिक अधिकारी ने एक बार सहर के मुख्य बाजार के मुख्य चौराहे पर नेता जी सुभाज चंद्रबोश की एक संग मरमर की प्रतिमा लगवा दी कि अगर वहाँ पे मतलब था तो कस्बा छोटा सा ही लेकिन शायद इस नगर पालिका के किसी उत्साही बोड या प्रशाशनिक अधिकारी उसमें कोई ऐसा व्यक्ति कभी ट्रांसफर होके आया होगा कहीं बाहर से आया होगा या वहाँ पे नया जॉइन किया होगा तो उन्हो उन्होंने शहर का जो मुख्य बाजार था वहां का जो मुख्य चौराहा था उस पर नेता जी सुबास चंद्रबोस की एक संग मरमर की प्रतिमा लगवा दी और उन्होंने एक प्रतिमा उस में चौराहे पर सुबास चंद्रबोस की लगवा दी यह कहानी उस प्रतिमा के ब परतिमा के बारे में हैं बात तो अब पता नहीं लेकिन लगता है कि देश के अच्छे मूर्तिकारों की जानकारी नहीं होने और अच्छी मूर्ती की लागत अनुमान उप्लद्ध बजट से कहीं बहुत ज़्यादा होने के कारण काफी समय उहापोह और चिट्टी पत्री में बर्बाद हुआ होगा और बोड की साशनावधी समाप्त होने की घडियों में किसी स्थाने कलाकार ही को अवसर देने का निर्णय किया गया होगा तो यहां में एक बात बताई जा रही है जिसे आपने जब हमने इससे पहले भी एक पाट आपकी कृतिका जो आपकी पाठे पुस्तिका है उसमें पढ़ा था जॉर्ज पंचम की नाक और इसमें हम जो प्रसाशन का जो एक रहता है कि उन्हें किस सरह से निर्णय लेने हैं कभ अपने से बड़े अधिकारियों से उन्हें पूछना होता है कभी कलाकारों को उन्हें डूनना होता है तो सरकारी काम जो होता है उसके बारे में बहुत सारी बातें इस पार्ट में हमने पढ़ी थी जॉर्ज पंचम की नाक जो हमारा चैप्टर था तो बिलकुल उसी से कु लेकिन ऐसा लगता है उस मूर्ति को देखकर जो मूर्ति वहाँ पर लगी हुई है अगर उस मूर्ति को अभी कोई जानकार व्यक्ति अगर देखता है तो ऐसा लगता है कि देश के अच्छे मूर्तिकारों की जानकारी नहीं होने या अच्छी मूर्ति के लागत के अनुमान और उपलब्धी के बजट से बहुत ज्यादा होने के कारण या तो ऐसा लग रहा था कि इन लोगों को देश के अच्छी मूर्ती कारों की जानकारी नहीं है कि, क्योंकि देखिए हम सुभास चंदर बोष जी जो हैं, वो हमारे देश के एक स्वतंतरता सेनानी है, और सुभास चंदर बोष की जो मूर्ती अगर वहाँ पर लगाई जा रही है, तो उनकी मूर्ती के बारे में अगर यहाँ पर तो उसमें कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, तो सब से पहले तो कोई अच्छा मूर्ती कार उन्हें अक्सके लिए ड्रूना था, लेकिन अगर नहीं है, तो फिर शायद ऐसा भी हो सकता है कि उन्हें जो लगा होगा कि यह जो मूर्ती है, इतने लागत में बन जाएगी, लेकिन बाद में पता चला कि अच्छी मूर्ती बनाने का बजट जो है वो काफी ज्यादा है और उनका जो अनुमान है वो काफी कम है तो इसी चीज में और इसी बीच कई बार चिठी पत्री यानि कि उहा पोह जो साशन के अंदर चलती हैं काम चलते हैं लेटर्स पास होते हैं एक दूसरे जगह पर तो इसी चीज के कारण और लास्ट में बोर्ड की साशना अवधी कि अब ये बोर्ड समाप्त ही होने वाला है इस साशना अवधी समाप्त होने की अंतिम कुछ घडियों में च्योंकि जो पूरा टाइम था वो तो इसी चीज में निकल गया कि मूर्थी की लागत ज़्यादा हो रही है या अच्छा कलाकार नहीं मिल पा रहा है तो क्या लास्ट में यह हुआ होगा की शायद किसी स्थाने कलाकार को ही अवसर दे देने का निर्ने किया गया होगा है अब मूर्ती को देखकर ऐसा लगता है कि मूर्ती किसी आसपास के स्थाने अकलाकार लोकल किसी स्थाने अकलाकार ने ही बनाई है और अंत में कस्बे के इकलोते हाई स्कूल के इकलोते ड्राइंग मास्टर मान लीजिए मोतिलाल जी को ही यह काम सौब दिया गया होगा ऐसा लगता है कि अंत में कस्वे का इकलोता हाइ स्कूल है और उस हाइ स्कूल के इकलोते ड्रॉइंग मास्टर है मोतिलाल जी ऐसा लगता है कि ये काम लास्ट में उन्हें ही सौंप दिया होगा और जो महीने भर में मूर्ती बना कर पटक देने पर विश्वास दिला रहे थे जैसा कि कहा जा चुका है मूर्ती संग मरमर की थी टोपी की नोक से कोट के दूसरे बटन तक कोई दो फुट उंची जिसे कहते हैं बस्ट और सुन्दर थी नेता जी सुन्दर लग रहे थे कुछ कुछ मासून और कमसीन लग रहे थे स्वाजी वर्दी में मूर्ती को देखते ही दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो वगर है याद आने लगे तो नेता जी की जो मूर्ती वहाँ पर बनी थी काफी अच्छी थी सुन्दर थी जो संग मरमर की क्योंकि वो मूर्ती थ कोई 2 फूट उची थी काफी अच्छी खासी वो मूर्ती बनाई गई थी और सुन्दर भी थी नेता जी भी उसमें बहुत सुन्दर लग रहे थे मासूम लग रहे थे और एक आकर्शक उनका जो लुक है वो लग रहा था और जो उनकी स्वाजी वर्दी है वो बहुत ज़् रही थी और उस मूर्ती को देखते ही किसी भी व्यक्ति के मन में दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा का जो नारा मेता जी सुबास चंद्र बोस ने दिया था वो याद आ रहा था तो इसी दृष्टी से यह सफल और सराहनिय प्रयास था अगर इस चीज की दृष्टी से अगर देखा जाए क्योंकि सारी कोई भी कमी इस मूर्ती में नहीं थी बहुत ही ज्यादा सुन्दर लग रही थी आकरशक लग रही थी और लोगों के अंदर उत्साह भरने वाली लग रही थी तो इस सफल इस दृष्टी से अगर इसे दे गई थी जो देखते ही खटक रही थी और वो थी नेता जी के आखों पर चश्मा नहीं था तो आपने कहीं भी नेता जी सुभाद चंद्र बोश्ट की अगर तस्वीर देखी हो तो आप उस तस्वीर को देखेंगे आपको उस पर हमेशा चश्मा दिखाई देगा तो पर नेता जी की आखों में चश्मा नहीं था यानि चश्मा तो था लेकिन संग मरमर का नहीं था अब देखें चश्मा तो था लेकिन संग मरमर का नहीं था क्योंकि अगर मूर्ती संग मरमर की बनी हुई है तो चश्मा भी संग मरमर का ही होना चाहिए लेकिन बिल्कुल ऐस तो यही चीज थी जो खटक रही थी कि नेता जी की मूर्ती पर चश्मा थो था लेकिन संगमर्मर्मरका नहीं था एक सामान्य और सचमुझ के चश्मे का चौड़ा काला फ्रेम मूर्ती को पहना दिया गया था और वहाँ पर क्या था एक सचमच का काला फ्रेम मूर्ती को पहना दिया गया था, चोड़े काले फ्रेम का एक चश्मा उस वह मूर्ती को पहना दिया गया था, हवालदार सहब जब पहली बार इस कस्वे से गुजरे और चोराहे पर पान खाने रुके, तभी उन्होंने इसे लक्षित किया और उनके चेहरे पर एक कौतुक भरी मुस्कान फैल गई और उनके जब उन्होंने इस चीज को नोटिस किया, इस चीज को देखा क्यूंकि मूर्ती में कोई भी कमी नहीं थी, मूर्ती बहुत ज़ाधा आकर्शक थी, बहुत ज़ाधा प्रेहना लोगों को देने वाली थी, ल पाले फ्रेम का बड़ा चश्मा और यही चीज जब हालदार सहब जब उस चौराहे पर पहली बार उत्रे और उन्होंने पान खाने के लिए वह वहां से गुजरे तो उन्होंने इस चीज को नोटिस किया और उनके चेहरे पर एक कौतुक भरी यानिकी एक आश्चर्य से भरी हुई एक मुस्कान उनके चेहरे पर फैल गई वाह भई यह आइडिया भी ठीक है मूर्ती पत्थर की लेकिन चश्मा रियल तो उन्होंने के मूह से एकदम से यह बात निकली कि वाह भई यह आइडिया तो ठीक है कि मूर्ती पत्थर की है लेकिन चश्मा जो है रियल है जी कस्बा छोड़कर आगे बढ़ गई तब भी हालदार साहब इस मूर्ती के बारे में ही सोचते रहे और अंत में इस निशकर्स पर पहुँचे कि कुल मिलाकर कस्बे के नागरिकों का यह प्रियास सराहनिये ही कहा जाना चाहिए महत्व मूर्ती के रंग रूप कदका नहीं है उस भावना का है वरना तो देशभक्ती भी आजकल मजाग की चीज होती जा रही है देखे ये एक बहुत ही बड़ी बात थी कि जो नेता जी की जो मूर्ती बनाई गई थी वो अपूर्ण थी पूरी तरह से नहीं बनाई गई थ जो नका में चीज जो उनकी थी चश्मा उस पर नहीं लगाया गया था तो हालदार साहब जब बार बार जब अपनी गाड़ी में बैठ कर जिपसी में बैठ कर आगे निकल गए तो वो बार बार इस मूर्ती के बारे में सोच रहे थे और अंत में वो इस निशकर्स पर सकता था, शायद वो उस तरह से इस काम को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं, तो मुर्ती, महतो मुर्ती के रंग, रूप और कद्का नहीं है, बलकि उस भावना का है, जो कि देश भक्ती से, देखिए, यहां पर मुर्ती से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन में चीज है, लो लोगों का सुभास चंद्रबोस के प्रतिसम्मान, अपने देश के प्रतिसम्मान, अपने देश के स्वतंतरता सेनानियों के प्रतिसम्मान, अपने देश के महापूरसों के प्रतिसम्मान, तो इस तरह से उन्हों ने का कि इस प्रियास को हम सराहनिय कह सकते हैं, कि चलो किसी क तो याद आया कि जो मूर्ती है वो अपूर्ण है है ना तो उन्होंने इस भावना इसके लिए उन्होंने का कि वरना आजकल तो देश भक्ती भी एक मजाग का चीज बन गई है दूसरे बार जब हवालदार सहाब उस उधर से गुजरे तो उन्हें मूर्ती में कुछ अंतर दिखाई दिया ध्यान से देखा तो पाया की चश्मा दूसरा है आज मूर्ती का जो वालदार सहाब है वो जैसे कि शुरू में ही बताया गया है हर 15 दिन में उनकी ड्यूटी लगती थी उस कसबे या उस इलाके में अपनी कमपनी की तरफ से तो आज फिर से जब वो वहां से गुजरे तो उन्होंने देखा कि आज मूर्ती में कुछ अंतर दिखाई दे रहा है और यह अंतर क्या है कि यहां पर चश्मा दूसरा लगा हुआ है पहले क्या था मोटे काले फ्रेम का चश्मा चड़ा हुआ था आज मोटे फ्रेम वाला चौकल चश्मा चड़ा हुआ है पहले चोड़ा चश्मा चड़ा हुआ था आज चौकोर चश्मा चड़ा हुआ था अब तार के फ्रेम वाला गोल चश्मा है अब क्या था पहले जो था मोटे फ्रेम वाला चौकोर चश्मा था अब जो है वो तार के फ्रेम वाला एक गोल चश्मा है यानि कि आज जो है चश् मूरती कपड़े नहीं बदल सकती लेकिन चश्मा तो बदल ही सकती है। तो आज भी उनका थोड़ा सा आश्चरय जो उनका कौतुक था वो आज भी थोड़ा सा बढ़ा और उनके मन में फिर से एक बात आई कि वाह भई क्या आइदिया है। क्योंकि मूर्ति कपड़े नहीं बदल सकती, लेकिन चश्मा तो जरूर बदल सकती है, तीसरी बार फिर नया चश्मा, फिर देखें अगर वो 15 दिन के बाद वो फिर अपनी उस जगहे पर आये, तो देखा कि तीसरी बार जब वो आये, तो फिर नया चश्मा था, अब हालदार सहाप की आदत पड़ गई, हर बार कस्बे से गुजरते समय, चौराहे पर रुकना, पान खाना और मूर्ति को ध्यान से देखना, तो यहाँ पर जब बार बार जो हालदार सहाप थे, वो आते थे, तो वो देखते हैं कि हर बार चश्मे का जो डिजाइन है, चश बार बार बदल चुका होता है, हर बार वो अलग होता है, तो अब उनको यह आदत पड़ गई थी, कि वो जब ही भी आते, हर बार वो कस्बे से गुजरते समय, चौराहे पर रुकते थे, पान खाते थे, और मूर्ति को ध्यान से देखते थे, एक बार जब कोत हूल पर जो पान वाला था, एक बार उनका जो कोत हूल है, वो बहुत ही ज़्यादा दुर्द मनिय हो गया, यानि कि असेहनी हो गया, आप वो अपने उस कोत हूल को, अपने उस एकसाइटमेंट को, अपने उस उत्ता को रोक नहीं पारे थे, कि आखिर ऐसा क्या होता है, कि हर ब अपने मूँ में पान ठूसा हुआ था, तो सबसे पहले तो पान वाले ने अपने मूँ में भी पान ठूसा हुआ था, और वह एक काला, मोटा और खुसमिजाज आदमी था, वो जो आदमी था, वो काला, मोटा और खुसमिजाज आदमी था, हालदार सहाब का प्रश्ट सु तो उसे भी मन में उसको थोड़ा सा प्रसंदता हुई कि प्रश्ण इस तरह का पूछा गया है उसकी तोंद थिर्की अनिकि वो थोड़ा सा हसा अपने मन में पीछे घूम कर उसने दुकान के नीचे पान थुका और फिर अपनी लाल काली 32 दिखा कर बोला क्याप्टन चश्म के वाला करता है तो यहां पर नेता जी का जब आश्चर यह बहुत ज़्यादा बढ़ गया था तो उन्होंने पान वाले से पूछा कि भाई चश्मा कैसे बदल जाता है तो पान वाले ने स्वयम के मूह में भी पान थुसा हुआ था और वो एक काला मोटा खुश मिजाज अदमी था हवालदार सहाब का प्रशन सुनकर वो हसा थोड़ा सा उसके अंदर खुशी आपने देखा होगा कि जो पान वाले होते हैं उनको आप इमेजन कर सकते हैं तो उसी तरह का एक व्यक्ति यहां पर था थोड़ा सा मजा किया था तो वो आखों ही आखों में थोड़ चश्मे वाला करता है यानि कि यह काम जो है कैप्टन चश्मे वाला करता है क्या करता है हवालदार सहाब ने को कुछ समझ में नहीं आया चश्मा चेंज कर देता है पान वाले ने समझाया पान वाले ने समझाया कि जो कैप्टन चश्मे वाला है वो हर बार चश्मा चेंज कर देता है तो उन्होंने पूछा क्या मतलब क्यूं चेंज कर देता है हवालदार सहाब अब भी नहीं समझ पाए कोई गिरात आ गया समझो उसे चौड़े चौखट का चाहिए तो क्याप्टन किधर से लाएगा तो उसको मूर्ति वाला दे दिया उदर दूसरा बिठा दिया अब हवालदार सहाब को गैर बात कुछ कुछ समझ में आई कि एक चश्मे वाला है जिसका नाम क्याप्टन है उसे नेता जी की बगैर चश्मे वाली मूर॥ी बुरी लगती है बलकी आहत करती है मानो चश्मे के बगेर नेता जी को असुविधा हो रही हो इसलिए वैं अपनी छोटी सी दुकान में उपलग गिने चुने फ्रेम के चश्मों में से एक नेता जी की मूर्ती पर फिट कर देता है लेकिन जब कोई ग्रहक आता है और उसे वैसे ही फ्रेम की दरकार होती है जैस मूर्ती पर लगा है तो कैप्टन चश्मे वाला उसे निकाल लेता है तो अब जो है हावालदार साहब को सारी बातें थोड़ा-थोड़ा समझ में आने लगी उन्हें समझ में आने लगा कि एक चश्मे वाला व्यक्ति है जिसका नाम कैप्टन है और शायद क्यूंकि वो चश्मे के पतंद नहीं है बलकि वो उसको बहुत ज़्यादा दुख पहुचाती है क्योंकि वो एक अपूल्ड मूर्ती है एक तरीके से हम देखा जाए तो इसी में दिखाई देता है कि वो अपने महापुरुसों का अपने देश के स्वतंतरता सेनानियों का कितना चाहता है तो अब वो इस तरह से वो नेता जी की मूर्ती को बिलकुल भी बिना चश्मे के नहीं छोड़ता मानो उसे ऐसा लगता हो कि नेता जी को बिना चश्मे के असुविधा हो रही हो यानि कि नेता जी देख नहीं पाएंगे अगर वो चश्मा नहीं लगाएगा तो इसलिए वो अपनी छोटी से दुकान में उपलब्द जो गिने चुने फ्रेम है, क्योंकि वो एक चश्मे वाला है, तो शायद बहुत अच्छी उसकी और वो बिल्कुल चौराहे पर दुकान लगाता है, एक रेडी टाइप की लगाता है, तो शायद उसके पास बहुत सारे, एक बहुत जादा मात्रा में उपलब्द फ्रेम नहीं है, जादा मात्रा में उसके पास चश्मे उपलब्द नहीं है, तो अक्सर क्या होता है, कि जब कोई ग्रहक उसके पास आता है, और उसको लगता है कि उसको वही चश्मा चाहिए, बिल्कुल उसी तरह का फ्रेम चाहि पर लगा हुआ है तो कैप्टन क्या करता है कि जो चश्मे वाली मूर्ती पर लगा हुआ जो फ्रेम है संभर दहां शायद वो नेता जी से शमा मांगते हुए कि प्लीज मुझे माफ करना लाकर चश्मा जो है वो ग्रहाप को दे देता है और बाद में नेता जी को दूसरा फ् अभी भी समझ में नहीं आई कि हावलदार साहब ने पान वाले से फिर पूछा नेता जी का ओरिजनल चश्मा कहां गया तो यहां पर अब क्योंकि हालदार साहब को ये भी जरूरी पूछना था कि आखिर ओरिजनल चश्मा कहां गया नेता जी का क्योंकि नेता जी की जो भ पान वाला दूसरा पान अपने मुँव में ठूस चुका होता है और दोपहर का समय होता है दुकान पर भीड़ भार भी अधिक नहीं होती फिर वैं आखों ही आखों में फिर से हगता है उसकी तोन फिर से थिरकती है और कथे की ठंडी स्पेक पीछे मुढकर वो नीचे पीक और मुस्कुराता वह बोलता है, मास्टर बनाना भूल गया। तो यहां पर जो नेता जी का की जो एक मूर्ती बनाई गई थी संग मर्बर पे, उसमें जो कलाकार था, उसमें जो मास्टर था, वो नेता जी का चश्मा ही बनाना भूल गया। तो बच्चो आपने इस पार्ट में जिस तरह से जो चश्मे वाला है जिस तरह से वो नेता जी की मूर्ती पर अक्सर नए चश्मे का जो फ्रेम है वो लगा देता है यनि कि वो इस तरह से अपनी देश भक्ती को प्रकट करता है तो इस पार्ट को हम आगे कंटिन्यू करेंग बिल्कुल इसी तरह से आज का सेशन हमारा यहीं पर समाप्त होता है तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिल शुब हो